हेलो दोस्तों, नमस्कार, वेलकम आप सभी का हमारे vacancy era education में स्वागत है। आज हम खासकर उन स्टूडेंटों की बात करने वाले हैं जिनके पास आईटीआई के साथ डिप्लोमा पासिंग है या फिर डिप्लोमा है या आईटीआई है, दोनों में से एक चीज़ होना ज़रूरी है क्योंकि कुछ पोस्टें इनमें इन्हीं से रिलेटिव दी हुई है। अगर दोस्तों आपके पास आईटीआई है और करना चाहते हैं परमानेंट यानी कि गवर्नमेंट जॉब, तो आप 100% हमारे साथ जुड़े रहिएगा। इसमें कुछ डिमांड की हुई है, बस भर्ती ECL यानी कि electric corporate of India limited के अनुसार निकाली गई है। परमानेंट नौकरी होगी, आपके पास ध्यान रखिएगा, बस आपके पास जो ट्रेड होना ज़रूरी है क्योंकि अगर आपके पास वो ट्रेड नहीं होगी, ट्रेड के अनुसार ही इसमें आवेदन किया जाएगा। सैलरी की बात की जाए, अगर आप इसमें नौकरी भी लग जाते हैं तो आपको करीबन उन्नीस हज़ार से स्टार्टिंग सैलरी होगी और इससे अधिक तक आप सैलरी प्राप्त कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, भारत के चाहे आप किसी भी राज्य के रहने वाले स्टूडेंट हो, ये एकदम ऑल इंडियन वैकेंसी है। किसी भी राज्य का हो, चाहे बिहार हो, वेस्ट बंगाल हो, चंडीगढ़ हो, सॉरी आप पंजाब हो या फिर किसी भी स्टेट से रहने वाला एक स्टूडेंट और तैयारी कर रहा हो तो आप इसमें आवेदन कर सकता है और इस भर्ती का लाभ उठा सकता है। अब बात की जाए दोस्तों इसमें एग्जाम के बारे में, एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में या एग्जाम, एग्जाम के बारे में, मैं आपको बाकायदा पूरा नोटिफिकेशन दिखाऊंगा। इससे पहले मैं जरा सी अपडेट आपको दे देता हूँ। इसमें किसी प्रकार का एग्जाम नहीं होगा, आपको बता दें इसमें आपको इंटरव्यू देना होगा। बस आपको इंटरव्यू आपकी जो सब्जेक्ट है या आपके ट्रेड है उसी से रिलेटिव आपके सवाल क्वेश्चन जवाब किए जाएंगे। इसी दौरान ध्यान रखिएगा, आप लोगों को एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में यहाँ पे जानकारी दी जाए वो नोटिफिकेशन के जरिए पता करना होगा। तो चलिए दोस्तों आपको लेके चलते हैं इसके ऑफिशियली नोटिफिकेशन पे। तो आज के लिए ये सबसे अच्छी अपडेट है। अगर आपको इसके बारे में पता है या फिर जिन्हें नहीं पता वो ज़रूर देखिएगा, और जिन्हें पता है वो अच्छी बात है, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों को जिनके बारे में नहीं पता। यहाँ पे लिखा है वॉक-इन-इंटरव्यू। बात की जाए इलेक्ट्रो कॉर्पोरेट ऑफ लिमिटेड की, हम बात कर रहे हैं गवर्नमेंट ऑफ डिपार्टमेंट के अनुसार। हैदराबाद में इसकी काफ़ी अच्छी संस्था है और ये पब्लिक के सेक्रेटरी के अनुसार डिपार्टमेंट और कई ऐसी पोस्टें निकालता है हर वर्ष, और काफ़ी अच्छी इस बार वैकेंसी निकली है जिसकी तारीख फिक्स हो चुकी है। 16 जुलाई से पहले आप लोग इसमें आवेदन करेंगे। टेक्निकल असिस्टेंट की हम बात कर रहे हैं पोस्ट, और जूनियर असिस्टेंट की हम बात कर रहे हैं। 18 से 25 वर्ष तक के छात्र इसमें आवेदन करेंगे, जिनके पास एक क्वालिफिकेशन है वही इसमें आवेदन कर पाएंगे। अब हम बात करें इसमें टेक्निकल असिस्टेंट के बारे में। यहाँ पे 18 से 25 वर्ष तक की आयु दी हुई है, उन्नीस हज़ार आठ सौ चौंसठ रुपये सैलरी के रूप में प्राप्त होंगे। और आपको बता दें कि ये आपको इंटरव्यू देना होगा बेंगलुरु में जाके, ये एड्रेस ध्यान रखिएगा। और साथ ही आपको बता दें कि आपको लिए मेल या फिर आपके पास कॉल लेटर आएगा, बुलाया जाएगा आपको इंटरव्यू के लिए। आगे बात करें जूनियर असिस्टेंट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जूनियर असिस्टेंट की पोस्टें यहाँ पे दी हुई है, जिसमें जनरल, ओबीसी और एसटी कैटेगरी दोनों, तीनों आवेदन कर सकती है। 18 से 25 वर्ष तक के और अट्ठारह हज़ार सात सत्तर रुपये तक आप इसमें सैलरी प्राप्त कर सकते हैं। इंटरव्यू की बात की जाए, फिक्स सेम एड्रेस होगा।
अब सबसे अच्छी बात है क्वालिफिकेशन के बारे में, क्योंकि ज़्यादातर सवाल क्वालिफिकेशन पे अटकती है। तो बात करें क्वालिफिकेशन में, आपके पास अगर डिप्लोमा पास हैं, यानी कि जिन स्टूडेंट के पास इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिकल्स है और उनके पास सिक्सटी परसेंट के मार्क्स हैं, तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। सेकंड बात की जाए, अगर आपके पास डिप्लोमा नहीं है या फिर बीएससी है फुल टाइम का, मैथमेटिक्स से, फिजिक्स से, कंप्यूटर इलेक्ट्रॉनिक्स या मिनिमम सिक्सटी परसेंट, इसमें भी वही सिक्सटी परसेंट मांगा गया है, दोनों में से एक चीज़ है तो आप इसमें लगा सकते हैं। अब सवाल ये होगा कि जिन स्टूडेंटों के पास आईटीआई है वो क्या करें। जी हाँ दोस्तों, उन स्टूडेंटों के लिए यहाँ पे जूनियर असिस्टेंट की पोस्टें हैं। टू ईयर की आईटीआई होना ज़रूरी है। जिनके पास टू ईयर की जो ट्रेड है, जैसे कि टू डी टू ईयर की फीडर्स होती है, इलेक्ट्रॉनिक्स होती है और कई ऐसी ट्रेड होते होगी जिनमें आप लोग देख के आवेदन कर सकते हैं। जिनके पास टू ईयर का जो सर्टिफिकेट है आईटीआई का, वो स्टूडेंट इसमें आवेदन कर सकता है। जर्नल की बात की जाए तो वही सिक्सटी परसेंट होगा, जबकि एससी की बात की जाए यहाँ पे पचास परसेंट और एसटी की भी करीबन पचास परसेंट होगी यहाँ पे मार्कशीट नंबर्स, यानी कि पासिंग मार्क्स इतने होंगे। इसी दौरान आपको बता दें how to apply, apply करने के लिए आपको इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पे जाना होगा और सोलह सात दो हज़ार बीस से पहले आपको इसमें आवेदन करना होगा। आवेदन कैसे करेंगे ये भी हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों ये इसका विवरण है नोटिफिकेशन का, आई होप कि आपके समझ में आया होगा। अब हम लेके चलें आपको इसके आवेदन प्रक्रिया के बारे में, क्योंकि कई स्टूडेंटों का जवाब होता है कि हम आवेदन कैसे करेंगे, हमें ये भी बताइएगा। तो दोस्तों आप इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पे जाइएगा, आपको इसका बाकायदा लिंक दिया जाएगा जहां से आप लोग इसे आवेदन कर सकते हैं। आप सबसे पहले जाते ही आपके सामने यहाँ पे या तो कॉन्टैक्ट सर्विस पे बात कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हाल ही में जो न्यू नोटिफिकेशन अपडेट हो रहे हैं उनके बारे में यहाँ पे जानकारी मिल सकती है आपको। तो यहाँ पे हर वक्त हर एक न्यू अपडेट आपको मिलती रहती है। इसीलिए यहाँ पे लिखा हुआ है ई आई सी एल के अनुसार, जो निर्देशक अनुसार यहाँ पे टेक्निकल या तकनीकी अधिकारी के पदों के भर्ती के बारे में बात हुई है। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं एडवर्टाइजमेंट नंबर, फॉर्म के बारे में और आवेदन प्रक्रिया के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये है विवरण। आई होप कि आप सभी को ये पसंद आया होगा और जिन स्टूडेंटों को किसी भी प्रकार का सवाल हो तो आप कमेंट में हमें लिखिएगा, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।